आईपियल 2023 में रंग में आया दिल्ली कैपिटल्स का ये गेंदबाज स्रीलंका के लिए बना संकट तो क्या है खबर की पुरी जानकारी जानेंगे आज के इस वीडियो में वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप सिरी सपंद के फैन है तो चनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक करते हैं आईपियल 2023 के लिए दिन पर दिन तेज होती जा रही है तैयारिया सुल्वे सीजन के लिए मीनी आउक्षन भी हो चुका है फ्रेंचाइजी को सेडूल जारी करने का इंतिजार है दिल्ली कैप्टल्स ने भी आउक्षन में खिलारियों पर पैसो की बारिस की है दिल्ली ने auction में 5 खिलारीयों को खरीदा है सबसे महंगे खिलारी के तोर पर दिल्ली कैप्टल्स ने मुकेस कुमार को 5 करोर 50 लाक रुपय में खरीदा है IPL 2023 में सबसे पहले दिल्ली कैप्टल्स का एक गेंदबाज रंग में आ गया है जिसके परदर्शन को देखकर दिल्ली कैप्टल्स खुस हुई है हम जिस खिलारी की बात कर रहे हैं वो कोई और नहीं वलकि दिल्ली कैप्टल्स के गेंदबाज कुलदीप यादव है कुलदीप यादव मौदूदा वक्त में सांदार गेंदबाजी कर रहे हैं उनकी इस परदर्शन को देखकर दिली कैप्टल्स काफी हैपी होगी उन्होंने स्री लंका के खिलाफ दूसरे वंडे मुकावले में 10 ओवर की गेंदवाजी की 5.10 की बेहतरीन एकोनॉमी से 51 रन खर्च किया और 3 विकेट अपने नाम किया चाइना मैन ने बेहतरीन गेंदव कर स्री लंका की गेंदवाजी को कमजोर कर दिया ऐसे ही आई पिल अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें